आप सभी को प्रणाम। आलोक मेरा नाम और आप तक अच्छी जानकारी पहुंचाना मेरा काम। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए बहुत लाया हूं बहुत बड़ी खुशखबरी। इस वीडियो में अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो डेफिनेटली दोस्तों आपको अच्छी खबर देखने को आज को मिल जाएगी Driving Licence रिलेटेड। और इस वीडियो को दोस्तों अगर आपने दोस्तों अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक अभी कर दीजिए, क्योंकि इसमें दोस्तों आपके लिए मैं एक बहुत अच्छी खबर लेके आया हूँ। वो खबर क्या है दोस्तों, ये जानने के लिए आपको वीडियो लास्ट तक पूरा देखना चाहिए ताकि आपको कोई भी जो डाउट हो वो इस वीडियो में क्लियर हो जाए। तो चलिए आपको बताते हैं यहाँ पे अगर दोस्तों आप भी एक DL बनवाने के लिए जा रहे हैं तो आपको इस नियम को जानना चाहिए दोस्तों। इससे एक नया ARTO RTO office का नया नियम दोस्तों लागू हो चुका है। इस नियम को अगर आप जानते रहेंगे तो आपके दोस्तों 22 रुपीज़ तो डेफिनेटली बच जाएंगे दोस्तों अप्लाई करते वक्त ही। क्या है नियम ये दोस्तों, ARTO की नई व्यवस्था अभी लागू कर दी गई है। इसके माध्यम से दोस्तों अब आपके 22 रुपीज़ का जो आप वहाँ पे डाक टिकट या लिफाफा लगाते थे दोस्तों, उसके बाद आप डाक टिकट उस पर लिफाफे में लगाकर आवेदन करते थे फॉर्म 7 या फॉर्म 9 में, जो भी आप वहाँ पे रिन्यूएबल या फिर नया लर्निंग बनवाना चाहते थे तो भी। तो उसके लिए दोस्तों अभी ARTO office जो होगा उसने ऐसे वहाँ पे नियम लगा दिए हैं दोस्तों कि अभी आपको कोई भी लिफाफा यानी कि 22 रुपीज़ का रजिस्टर्ड लिफाफा जो होता था दोस्तों वो अभी आपको नहीं लगाना है फॉर्म फिलअप करते वक्त। पहले के टाइम में ये लिफाफा आपको मैंडेटरी था, लगा के देना पड़ता था और बोला जाता था कि इसी लिफाफे में आपका Driving Licence परमानेंट वाला आपके घर पे भेजा जाएगा। तो ऐसा दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे करप्शन वगैरह देखने को मिला। तो इसके लिए दोस्तों RTO विभाग ने Driving Licence के नियमों में इसमें चेंजेस करके उसके बाद दोस्तों आपका जो ये नया वहाँ पे प्रक्रिया भी नया नियम जो लगा है उसके हिसाब से दोस्तों आपको कोई भी डाक टिकट या फिर लिफाफा वगैरह नहीं देना है। ये जिम्मेदारी पूरी की पूरी वहाँ पे उस लाइसेंसिंग अथॉरिटी के ऊपर रहेगी जहाँ पे आपने आवेदन किया है, वहीं दोस्तों वहाँ पे जिम्मेदार होगा आप तक Licence को पहुँचाने के लिए। तो इसमें दोस्तों होगा क्या, होगा ये दोस्तों कि यहाँ पे आप जब आप आवेदन करोगे तो उसके लिए दोस्तों आपका Licence तो वहीं पे एक्सेप्ट होगा आपके जहाँ पे आपने अप्लाई किया था जिस लाइसेंसिंग अथॉरिटी में। उसके बाद आपके रीजनल जो हेड RTO office होते हैं, RTO office जहाँ पे आपने अप्लाई किया वो तो ARTO या फिर DTO office होते हैं, जो मेन ARTO office होते हैं, जैसे कि यूपी का वहाँ पे बेसिकली लखनऊ यहाँ पे एक सेंट्रल है दोस्तों RTO office, वहीं से सभी के वहाँ पे कार्ड वाले Licence जो होते हैं वो वहीं से इशू किए जाते हैं, बाकायदा आपके रेजिडेंस पे वहीं से पोस्ट किए जाते हैं। तो इसी के तरीके से हर एक स्टेट में दोस्तों एक वहाँ पे मेन जो होता है वो रीजनल हेड ऑफिस होता है RTO का, वही दोस्तों मेन होगा अभी आपको Licence पहुँचाने के लिए। वहीं से आपका कार्ड प्रिंट होगा, प्रिंट होकर वहीं से दोस्तों उसने दोस्तों RTO office ने, रीजनल RTO office ने ऐसा दोस्तों एक टेंडर जारी किया। उसके बाद एक वहाँ पे अथॉरिटी को ये जिम्मेदारी सौंप दी कि सभी Licence की डिस्पैच की जिम्मेदारी आपके ऊपर दी जाती है। तो डिस्पैच दोस्तों जो है लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने जिसको ये सर्विस वहाँ पे प्रोवाइड की है उसी की जिम्मेदारी है आप तक ये Licence को पहुंचाने की। अभी दोस्तों उसमें आपको कोई लिफाफा, डाक टिकट ये सब कुछ नहीं लगाना है। वो सभी दोस्तों जिम्मेदारी अभी जो रहेगी वो उस जो टेंडर लेने वाली कंपनी है दोस्तों, वेंडर जो है विक्रेता, या फिर दोस्तों जो एक वहाँ पे जो आपके लिए ये सर्विस ले रहा है कि आप तक पहुँचाया जाएगा, वही दोस्तों एक कंपनी जो है वो आप पूरी जिम्मेदारी अपनी निभाएगी और आप तक Driving Licence वो आप तक पहुंचाएगी। तो इसमें नई खबर यही निकल गया है दोस्तों कि अभी आपके लगभग 22 रुपये तो लगभग बचेंगे ही बचेंगे अप्लाई करते वक्त। इसमें बात दोस्तों कुछ लोगों के लिए दोस्तों अच्छी भी आपको लगे, कुछ लोगों के नहीं कि वहाँ पे 20 रुपीज़ से क्या हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। 20 रुपीज़ 22 रुपीज़ तो इसमें आपका बचेगा ही बचेगा। प्लस आपको दोस्तों इसमें टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि क्या ये लिफाफा मेरा इसी में मेरे को वहाँ पे Driving Licence मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों अभी जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने जिसको ये जिम्मेदारी दी है विभाग को, वही विभाग इस पर पूरा काम करेगा, आप तक Driving Licence पहुंचाएगा। अब इसमें आपको सावधानी क्या बरतनी है, सावधानी वाली बात ये इसमें आपको बरतनी है कि जब भी आप आवेदन करें लर्निंग Licence के लिए, रिन्यूअल के लिए या फिर कुछ और अपडेट आप Driving Licence के लिए, तो उसमें दोस्तों जो आपका एड्रेस होता है वो काफ़ी मेन होगा। अगर आपने दोस्तों एड्रेस ही गलत दे दिया तो इसमें दोस्तों आपकी पूरी जिम्मेदारी मानी जाएगी। स्मार्ट कार्ड आपके घर तो भेजा जाएगा, लेकिन आपने अगर एड्रेस थोड़ा सा भी गलत किया तो वो आप तक नहीं मिलने वाला है। उसके बाद ध्यान में रखिए कि आपको ये RTO office में भी नहीं मिलेगा, आपके DTA या ARTO office की बात कर रहा हूँ, आपको ये सीधा RTO office में वो डिस्पैच फिर से वापस कर दिया जाएगा। यानी कि वो कार्ड Licence अगर आप तक नहीं पहुँचेगा तो वो फिर से उसी रीजनल हेड ऑफिस में वापस करके भेज दिया जाएगा। तो उसको लेने के लिए आपको फिर से अपने रीजनल हेड ही ऑफिस जाना पड़ेगा, वहीं पे मिलेगा। तो इस तरीके से नया नियम लग गया है दोस्तों। इसमें आपके कोई लिफाफा, कार्ड या डाक टिकट वगैरह आपको कुछ नहीं लगवाना है, सिंपली आपको आवेदन करना है। आप तक घर तक आपके पहुंचाने की जिम्मेदारी Licence की अभी लाइसेंसिंग अथॉरिटी के ऊपर पूरी की पूरी रहने वाली है। ये दोस्तों नई खबर निकल के आई है। तो इसी बात पे वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर भी सभी लोगों तक करिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करके रखें, क्योंकि तभी हमारी नोटिफिकेशन आप तक जाएगी तो न्यू वीडियो तभी आप तक पहुँचेगी। तो यहाँ पे आपके मन में अगर कुछ भी अभी समझ में ना आया हो, कुछ पूछना चाहते हो आप मुझसे, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो यूट्यूब कमेंट सेक्शन में, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम Technical Alokji ऊपर आपको हैंडल देखने को मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ जाएँ, फॉलो करें। कुछ भी आप पूछेंगे इंस्टाग्राम पर तो आपको जल्दी से जल्दी आंसर देने का मैं प्रयास करता हूँ वहाँ पे। तो मैं मिलता हूँ दोस्तों अब अगली वीडियो में टॉपिक लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।